जय मसीह की दोस्तों, Sabbath School के इस लेसन स्टडी में आपका फिर से स्वागत है। हम पाठ आठ पढ़ते आ रहे हैं और आज हम बृहस्पतिवार का यह भाग हम अध्ययन करेंगे जिसका शीर्षक है विश्राम और अधिक। विश्राम और अधिक। यह घटना हमें पहले राजा के पुस्तक में नाइनटीन चैप्टर के वर्सेस फाइव टू एट में हमें मिलेगी। परमेश्वर जानते हैं कि एलिय्याह जो है दौड़ते दौड़ते अब थक गया, बहुत ही थक चुका है और उसके थकावट के कारण उसकी वह बे बेवजह दौड़ ही है। तो परमेश्वर यह भी जानते हैं कि एलिय्याह अपने शरीर में इससे ज़्यादा और उस उसे आगे वह भाग नहीं सकता या वह अपने आप कुछ नहीं कर सकता। उस, उसकी क्षमता बिल्कुल ही जो ऊर्जा उसकी एनर्जी पूरी आ, निकल चुकी है। तो एलिय्याह के दिल को भी आराम करने की ज़रूरत है। ऐसा प्रभु आ, समझते थे कि एलिय्याह भी जो प्रभु के वचन को आ, स्प्रेड करता था, उसके जीवन में भी ऐसा समय है जहाँ पर एलिय्याह को भी एक आराम की ज़रूरत होती है। तो एलिय्याह अपराध बोध बहुत ही गिल्टी फील करता है और भारी बोझ ढो रहा, बहुत ही एक भारी बोझ को वह उठाते हुए दिखाई देता है। और परमेश्वर एलिय्याह को माफ़ भी कर देते हैं और माफ़ करते हैं और उसे आराम भी देते हैं। अंत में एलिय्याह वास्तव में वह सो सकता है और ताजगी महसूस कर सकता है। तो शायद हमें लगता है कि अगर इस कहानी का एंडिंग ऐसे हो तो यह अच्छा ही हो, एक हैप्पी एंडिंग है ना, आ, सभी चाहते हैं, लेकिन यह नहीं है, यह वह अंत नहीं था। इससे ज़्यादा, विश्राम से ज़्यादा और कुछ था जो प्रभु उसके जीवन में देना चाहते थे। विश्राम ईश्वर हमें देते हैं, है ना, विश्राम ईश्वर हमें देते हैं। हमारे थके हुए शरीर को, शरीर के लिए सोने से ज़्यादा विश्राम कौन देता है? प्रभु यीशु ही हमें देते हैं। ऐसा नहीं कि मैं सोता हूँ इसे मुझ, इसलिए मुझे रेस्ट मिलता है, मुझे विश्राम मिलता है, नहीं, इससे ज़्यादा, सोने से भी ज़्यादा एक विश्राम जो आराम है वह परमेश्वर ही हमें दे सकते हैं और देते भी हैं। तो विश्राम परमेश्वर हमें देते हैं जो हमारे दिलों के लिए चिकित्सा है। और परमेश्वर इस उपचार को जल्दी नहीं करते, जल्दी से यह उपचार वह नहीं देते। तो हम एक बाइबल में एक क्वेश्चन या एक प्रश्न हम पूछेंगे कि अब एलिय्याह कहाँ जा रहा है? तो उसके लिए तो एक हैप्पी एंडिंग प्रभु ने सोच कर रखा है, पर अब वह कहाँ जा रहा है? तो वह हम फर्स्ट किंग्स के नाइनटीन चैप्टर में वर्सेस फाइव टू एट में देखेंगे। आराम करने के बाद एलिय्याह क्या करता है, है ना। तो वह फिर से दौड़ने लगता है, एलिय्याह फिर से दौड़ने लगता है, पर ये ये वाली दौड़ उस पहले वाली दौड़ से कुछ अलग ही है। ल-, लेकिन इस समय परमेश्वर वहाँ है जहाँ एलिय्याह है। अ, जहाँ, जहाँ भी एलिय्याह चलता है वहाँ परमेश्वर भी उसके साथ है। परमेश्वर समझते हैं कि हम पाप से भरी धरती पर हम रहते हैं और इसलिए जीवन में हमें दुख का अनुभव तो ज़रूर होना ही है और यही दुख हमें उकसाता है, भागने के लिए उकसाता है। लेकिन परमेश्वर हमें सही दिशा में चलने में हमारी वह मदद करते हैं। तो हम देखते हैं कि वह चाहता है कि हम उसके पास चले आए। तो जो फर्स्ट किंग्स 19 चैप्टर में जो ट्वेल्थ वर्स है वहाँ हमें ऐसा पढ़ने मिलता है कि जब हम ईश्वर के पास जाते हैं तो वह हमें उसकी शांत कोमल आवाज़ का पालन करने वह सिखाते हैं। और जब हम ईश्वर की वाणी को हम, अ, हम जब पीछा करते हैं, जब हम सुनते हैं, अ, तब हमें वह सही रूप से वह आराम हमें देंगे या उस आराम को हम प्राप्त करेंगे। अब एलिय्याह जो है वह जो झाड़ू पेड़ के नीचे वह बैठ जाता है और अब तो उसे बस मरना, उस, उसे बस वह बस मरना चाहता है कि बस परमेश्वर बहुत हो चुका, अभी मुझे मरना ही है। तो वहाँ वह बैठता है, वहाँ वह बैठता है और उस, उसे लगता है कि उसके सब, सब, आ, सभी अच्छे दिन खत्म हो गए हैं और हो चुके हैं और उसे लगता है कि एलिय्याह उसके पास उठने और परमेश्वर से मिलने की जो यात्रा करने की कोई ऊर्जा उसके पास नहीं है। उसे लगता है कि अब मेरे पास कोई एनर्जी नहीं फिर से परमेश्वर के पास जाने की। तो कभी-कभी हमें भी ऐसा लगता है ना कि बस परमेश्वर और नहीं, मैंने बहुत कुछ सह लिया, इसके बाद और नहीं, और मैं, आ, आपके पास नहीं आ सकता, मैं प्रार्थना करने की भी मेरे पास क्षमता नहीं। कभी-कभी हमारे जीवन में ऐसे अनुभव आते हैं, हम सोचते हैं कि हम्म, कितना प्रार्थना करना चाहिए, कितना मैं, मैंने प्रेयर किया, कितने सालों से मैं प्रेयर करते आ रही हूँ, फिर भी ये समस्या ठीक नहीं हो रही है। तो हम थक जाते हैं और हम बहुत जल्दी गिव अप कर देते हैं कि नहीं अभी बस, अब मरना ही है। तो एलिय्याह की तरह कभी-कभी हम बच्चों जैसा हम ऐसा एक, अम, अ, हरकत हम हमें आती है। तो हम देखते हैं कि इसलिए परमेश्वर एलिय्याह को, अ, वह ऊर्जा देता है जो उसे चाहिए। मतलब परमेश्वर जानते हैं कि, अ, किस तरह की ऊर्जा इसमें नहीं है और किस तरह की ऊर्जा परमेश्वर उसे देना चाहते हैं, तो वह देते भी हैं। परमेश्वर हमें भी एक बेहतर कल देने के लिए वह वह दे सकते हैं। एक बेहतर कल हम सभी को वह दे सकते हैं। तो एलिय्याह के लिए परमेश्वर ने ऐसा क्या आश्चर्य किया, ऐसा हम जानने के लिए फर्स्ट किंग्स के 19 चैप्टर में 15 16 ये वर्सेस जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ हमें अच्छी समझ मिलती है कि एलिय्याह के लिए चंगाई तब आएगी जब वह परमेश्वर के नियमों का पालन करेगा। एलिय्याह के लिए नहीं, हमारे लिए भी है ना। एलिय्याह ने भी वही करना है जो हमें आज हमारे जीवन में करना है। अगर हमें आराम की ज़रूरत है, अगर हमें चंगाई की ज़रूरत है, तो हमें प्रभु के नियमों का पालन तो करना ही पड़ेगा, है ना। तो आ, और अपने आराम को स्वीकार भी करना चाहिए। एलिय्याह को अपने आराम को स्वीकार, जो आराम प्रभु दे रहे हैं उसे स्वीकार भी करना चाहिए। तो उसी तरह से हमें भी हमारे जीवन में प्रभु के नियमों का पालन करना है और वह जो आराम हमें देते हैं उसे हमें स्वीकार भी करना चाहिए। सो एलिय्याह के पास अभी भी परमेश्वर के लिए करने के लिए आ, करने को पृथ्वी पर कुछ काम तो ज़रूर था। तो परमेश्वर यह भी जानता है कि एलिय्याह जो है फिर से फिर से स्वर्ग से अग्नि या आग बुझाएगा। वह स्वर्ग से आग लाएगा और बुझा वो वह आग बुझाएगा। और एलिय्याह झाड़ू के पेड़ के नीचे बिना किसी उम्मीद के नहीं मरेगा। तो परमेश्वर का जो योजना था, उस योजना में वह अच्छी तरह से जानते थे कि एलिय्याह उस झाड़ू के पेड़ के नीचे बैठकर बिना किसी उम्मीद के वह मरने के लिए प्रभु उसे नहीं छोड़ने वाले। और तो और उसके लिए और भी कुछ अधिक था, विश्राम नहीं, विश्राम के साथ और भी अधिक कुछ था। वह जानते थे कि वह अग्नि के अग्नि से बने युद्ध की गाड़ी में सवार होगा। तो प्रभु जानते थे कि एलिय्याह के लिए और भी ज़्यादा कुछ था। तो बस यहाँ इस पेड़ कर पेड़ के नीचे बैठकर यह मर, मरना चाहे या आ, कोई बिना कोई उम्मीद के ये यहाँ पर बैठे, ऐसा प्रभु की योजना में नहीं था। प्रभु कुछ अधिक देना चाहते थे। और वह उड़ने वाली गाड़ी उसे कहाँ ले जाने वाली थी? स्वर्ग ले जा, जाएगी, जहाँ वह हमेशा के लिए परमेश्वर के साथ विश्राम करेगा। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, आज हमारे ज़िंदगी में भी ऐसे बहुत सारी समस्याएं जो हम अपने आप ठीक करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा करते करते हम दौड़ते हैं, भागते हैं और बहुत सारी चीज़ें हमें और भी थकावट महसूस कराती है। हमें थका हुआ एक इंसान, हमारी ऊर्जा हमारे में नहीं रहती।
हमारी ऊर्जा इतनी कम, कमज़ोर या कम हो जाती है कि हम प्रार्थना भी नहीं करते, हम प्रभु के पास जाते ही नहीं, हम बस इतना कहते हैं कि बस अब और नहीं, मुझसे और नहीं होगा, और हम ऐसे ही गिव अप करते हैं। लेकिन याद रखिएगा, एलिय्याह के जीवन में जो योजना प्रभु ने रखी थी, उसी तरह आपके और मेरे जीवन में भी प्रभु ऐसा एक योजना उन्होंने रखा है जिसमें बस विश्राम ही नहीं मिलता, मगर विश्राम से और ज़्यादा और अधिक प्रभु आपके लिए कुछ उन्होंने रखा है। इसे आप विश्वास कीजिएगा, परमेश्वर आपको ज़रूर आशीष देंगे।